हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 11 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है मैजिक वर्ड्स। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Magic words we must always use, हमेशा हमें यूज़ करना चाहिए क्या? Please. Use to make a polite request. अपनी रिक्वेस्ट को पोलाइट कहते हैं विनम्र को। विनम्र बनाने के लिए हमें प्लीज़ का यूज़ करना चाहिए। Thank you. Next is magic word क्या है? Next thank you. Thank you कब कहना चाहिए? When you get something to show that you are grateful. जब कभी आप अपना आभार व्यक्त करना चाहें, it means किसी को धन्यवाद देना चाहें, तो उस समय आपको thank you कहना चाहिए। Next is sorry. Sorry कब कहना चाहिए? When you are wrong, जब आपसे कोई गलती हो जाए, it means जब गलत हो आप, एंड वांट टू अपोलोजाइज, और आप क्षमा मांगना चाहते हैं तो उस समय आपको सॉरी कहना चाहिए। Now question is draw a line to match each situation with the correct magic word. बच्चों यहाँ पर एक लाइन से सही सिचुएशन को सही मैजिक वर्ड से मैच करना है। And write the answer in your notebook, और अपनी नोटबुक में आंसर लिखना है। फर्स्ट है बच्चों, जैसे कि फर्स्ट जो सिचुएशन है इसमें हमें कौन सा मैजिक वर्ड लिखना है? सॉरी। नेक्स्ट में बच्चों ये जो है इसे गिफ्ट दे रही है तो इसमें गिफ्ट दिया जा रहा है बच्चों, तो यहाँ पर कौन सा मैजिक वर्ड यूज होगा? Thank you. Next is give me another piece of cake. जब भी हम कुछ चीज़ मांगते हैं तो उससे पहले हम क्या बोलते हैं? प्लीज़। तो यहाँ पर प्लीज़ लिखेंगे। Now question two, which magic word will you use? आप कौन सा मैजिक वर्ड यूज करेंगे? Sorry, please, thank you. First is when you need a pencil from your friend. जब आपको अपने दोस्त से पेंसिल लेनी हो तो कौन सा मैजिक वर्ड यूज करेंगे? Please. Next is when you get a prize from your teacher. जब आपको आपके टीचर से कोई भी प्राइज मिलता है तो आप टीचर को क्या कहेंगे? Thank you. When you break a glass at home, जब आपसे घर पर कोई ग्लास टूट जाए तो उस समय आप क्या बोलेंगे? Sorry. Next is when you need help of your sister in homework. जब आपको घर पर अपने होमवर्क को करने में आपकी सिस्टर की हेल्प लेनी हो तो क्या कहेंगे? Please. When you hit someone by mistake, जब गलती से आपके द्वारा किसी को हिट हो जाए यानी कि चोट लग जाए तो उस समय क्या बोलेंगे? Sorry.
Next question is fill in the blanks with appropriate magic word. बच्चों यहाँ पर ब्लैंक्स को सही मैजिक वर्ड से फिल करना है। मैजिक वर्ड्स हैं sorry, please, thank you. First is can I take your pen, तो यहाँ पर पेन मांग रहा है तो इसके लिए क्या लिखेंगे? Can I take your pen please. Next is for inviting me to the party, party में मुझे इनवाइट करने के लिए thank you. I made a mistake, मुझसे गलती हो गई, सॉरी। क्लोज द डोर, तो क्या कहेंगे? प्लीज़ क्लोज द डोर, कृपया दरवाज़ा बंद कर दें। आई हैव टू लीव, तो यहाँ पर बच्चों क्या कहेंगे? सॉरी, क्षमा चाहता हूँ, मुझे अब जाना है। Next is for correcting my mistake, धन्यवाद मेरी गलती सुधारने के लिए। Could you pass the food, क्या आप खाना दे सकते हैं please. Thank you for the cake, cake के लिए धन्यवाद। Life skill, respect for freedom fighters, freedom fighters की रेस्पेक्ट करें। तो बच्चों आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये कौन है, इसमें बच्चों सुभाष चंद्र बोस हैं, भगत सिंह, महात्मा गांधी। तो ये सभी कौन हैं बच्चों? ये सभी फ्रीडम फाइटर्स हैं। Freedom fighters are the real inspiration. Freedom fighters जो हैं वो हमारे लिए रियल इंस्पायरेशन, इट मीन्स वास्तविक प्रेरणा होते हैं। They motivated people to fight injustice, वे लोगों को अन्याय के प्रति लड़ने के लिए मोटिवेट करते हैं। They are the pillars behind the freedom movement, वे स्वतंत्रता के आंदोलन के पीछे एक मजबूत पिलर हैं। They made people aware of their rights and their power, उन्होंने लोगों को अपने राइट्स के प्रति, अपनी पावर के प्रति जागरूक किया। We are breathing in a free country, हम एक स्वतंत्र देश में सांस ले रहे हैं। Because of our freedom fighters, किसकी वजह से? हमारे फ्रीडम फाइटर्स की वजह से। Freedom fighters taught us, freedom fighters ने हमें क्या क्या सिखाया? To stand for what we believe in, उसके लिए जिसमें हम विश्वास करते हैं। To sacrifice our self for the nation, अपने राष्ट्र के लिए स्वयं को सेक्रीफाइस करना। टू बी पैट्रायटिक, देशभक्त होना। टू बी एक्शन ओरिएंटेड, और एक्शन ओरिएंटेड होना। Next is activity, dress up like any of the freedom fighters and make a video for the same. बच्चों आप किसी भी फ्रीडम फाइटर्स की तरह ड्रेसअप करेंगे, उसकी तरह बनेंगे, ड्रेस पहनेंगे और अपना एक वीडियो बनाएंगे। नेक्स्ट इज संस्कार शाला। Twelfth August international youth day. International youth day is celebrated on twelfth August around the globe to focus on the development and protection of youth in society. International youth day को 12 अगस्त को सभी जगह मनाया जाता है इस बात पर फोकस करने के लिए, समाज में जो यूथ है उनके प्रोटेक्शन के लिए, उनके विकास के लिए। Where there is a will there is a way, जहाँ इच्छा होती है वहीं पर रास्ते होते हैं। Eat any seasonal fruit like banana, pear, mango etcetera. बच्चों कोई भी सीजनल फ्रूट लें जैसे कि केला, नाशपाती, आम आदि। Activity of the day, write the names of your family members and arrange them in alphabetical order. बच्चों अपनी फैमिली मेंबर्स के नाम लिखेंगे और उन्हें अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करेंगे, लगाएंगे। गेम है play ludo with your family members. बच्चों आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ लूडो का गेम खेलेंगे। Daily routine, begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और समय से अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.